द्वारिका में आपका स्वागत। और भगवान कृष्ण की नगरी द्वारिका आपका स्वागत करती है। रेलवे स्टेशन बिल्कुल नीट एंड क्लीन। हमें देहरादून के लिए ट्रेन पकड़नी है। ओखा करीब समय हुआ है साढ़े आठ के आसपास। अब हम दस बजकर बीस मिनट पर हमारी ट्रेन है, दस बजे ओखा से छूटेगी उत्तरांचल एक्सप्रेस। उसकी यात्रा करेंगे और इसकी यात्रा हमें देहरादून तक ले जाएगी। कल शाम को लगभग देहरादून में पहुंचेगी ट्रेन। काफ़ी लंबा सफ़र है, सत्रह सौ किलोमीटर के आसपास की यात्रा बनेगी। और आप स्टेशन का व्यू देखिए और आनंद लीजिए। बहुत बेहतरीन स्टेशन है, पवित्र भूमि है। आइए कभी और इसका आनंद आप भी ले सकते हैं। और सौभाग्य है यहाँ पर आना होता है। अब बाकी मंदिर दर्शन बेहतरीन, नागेश्वर महादेव दर्शन बेहतरीन, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आप लोगों को नहीं होगी यहाँ पर। आ, होटल बहुत सपोर्टिव है, इलाका बहुत अच्छा है, महिलाओं बच्चों का काफ़ी सम्मान किया जाता है, किसी तरह की कोई चोरी चकारी बिल्कुल नहीं है। तो द्वारिका के मामले में आप बिल्कुल निश्चिंत होकर आए। बहुत सुंदर और पवित्र भूमि। और आपको द्वारिकाधीश टेंपल यहीं से दिखाई दे रहा होगा। काफ़ी दूर है, मैं जूम करके प्रयास करता हूँ अगर दिखाई दे जाए। ये टावर के बड़ी बिल्डिंग के पास में आपको दिखाई दे रहा होगा, टावर के और उसके बीच में एक ध्वजा लहरा रही है। ये द्वारिकाधीश टेंपल है। मोबाइल से ज़्यादा व्यू जूम नहीं हो पाता भाई, कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को दिखा पाऊँ। और आइए और देखिए, आनंद लीजिए अपने सफ़र का। और चार धाम ज़रूर करने चाहिए हमें। सोमनाथ महादेव से हम आए थे हम लोग, और सोमनाथ महादेव प्रथम ज्योतिर्लिंग है, आप यहाँ भी आ सकते हैं गुजरात में। और अभी फ़िलहाल रेस्ट्रिक्शंस कुछ नहीं है, सब कुछ खुला है और केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, उसके बावजूद भी यहाँ पर काफ़ी सपोर्टिव पुलिस हर तरह के सपोर्ट है। थोड़ा अहमदाबाद में आपको प्रॉब्लम मिल सकती है, बाकी कहीं कुछ खास दिखाई नहीं देता। आप फ़िलहाल अपनी यात्रा का भरपूर आनंद लें और धन्यवाद।